दोस्तों मुझे एक भाई का कमेंट आ रहा था कि सर मुझे किसी काम से एक हफ्ते के लिए बाहर जाना है, तो क्या मैं अपने खरगोश को बालकनी में रखकर और उसको चारा पानी एक हफ्ते का स्टोर करके देकर जा सकता हूँ, कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगा? तो गाइस मैंने सोचा हो सकता है ऐसा ही कंफ्यूजन और भी रैबिट लवर भाई बहन को हो सकता है, तो क्यों ना वीडियो के माध्यम से इन बातों को सभी के साथ शेयर किया जाए, जिससे और भी नए रैबिट लवर भाई बहन को भी कुछ हेल्प मिल सके। तो गाइस वीडियो को पूरा देखना, जरा भी स्किप मत करना। इस वीडियो से आज आपको काफी कुछ नया देखने और सीखने को मिलने वाला है और ये वीडियो आपके लिए काफी इंफॉर्मेटिव और नॉलेजेबल होने वाली है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आर के मौर्य और आप देख रहे हैं RK pet rabbit and animals. दोस्तों आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर मेरे दिल से हार्दिक स्वागत है। गाइस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरा आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर कर लीजिए, जिससे हमारे वीडियो की हर अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे। क्योंकि गाइज मैं रैबिट से रिलेटेड वीडियोज ही बनाता हूं और आपको हमेशा यहां रैबिट से रिलेटेड कुछ न कुछ नया और जेन्युइन देखने और सीखने को मिलेगा। तो चलिए गाइज बिना देर किए आज की वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों जो एक रैबिट लवर हैं और जिसके पास रैबिट है, उनमें से तो काफी सारे भाई बहन को ये बात बहुत ही अच्छे से पता है कि खरगोश को कैसे रखा जाता है, क्या खिलाया पिलाया जाता है, यानी कहने का मतलब है कि खरगोश को कैसे मैनेज किया जाता है। लेकिन गाइज कुछ रैबिट लवर भाई बहन अभी भी ऐसे हैं जो काफी सारी गलतियां कर देते हैं जानकारी ना होने की वजह से, और उनका रैबिट लापरवाही की वजह से मर जाता है। तो गाइज जब मेन मुद्दे पर आते हैं कि क्या खरगोश को पूरे एक हफ्ते के लिए घर में ही कहीं भी रख कर उसे खाना पीना देकर जाना चाहिए या नहीं, तो गाइज मेरे हिसाब से खरगोश को एक हफ्ते की बात तो दूर, प्यारे बेबी बन्नी को कम से कम पाँच या छह घंटे के लिए ही अकेला रखना काफी है। बाकी गाइज आप अपने खरगोश को जितना भी ज्यादा टाइम देते हैं उतना ही उसके लिए बेटर होगा। और गाइज जब हम जान लेते हैं कि खरगोश को अगर आप लगातार एक दिन से लेकर सात दिन तक या फिर उससे भी ज्यादा घर में अकेला छोड़कर जाना चाहते हैं, तो भले ही आपके पास एक खरगोश हो, दो खरगोश हो या फिर उससे भी ज्यादा, उनको काफी सारा खतरा बना रहेगा और वो बिल्कुल भी सेफ नहीं रहेंगे। अब गाइज आइए जानते हैं कि अकेला छोड़ने से क्या क्या प्रॉब्लम हो सकता है। नंबर वन, गाइज अगर आप अपने खरगोश को अकेला छोड़कर जाते हैं तब आप उसे जो भी खाने पीने के लिए देकर जाते हैं, 24 घंटे के बाद उसमें काफी सारी चीजें खराब हो जाती हैं, जिससे उसे खाने के बाद आपका खरगोश बीमार हो सकता है और उसकी मौत भी हो सकती है। नंबर टू, गाइज अगर आप अपने खरगोश को एक हफ्ते के लिए या फिर दो से चार दिन के लिए भी अकेला छोड़कर जाते हैं तब भी आपके खरगोश को अकेलेपन की वजह से डिप्रेशन में जाने का खतरा बना रहेगा और उसे हार्ट अटैक वगैरह भी हो सकता है और आपके लौट कर आने तक आपका खरगोश आपको मरा हुआ भी मिल सकता है। नंबर थ्री, गाइज अगर आप अपने खरगोश को चारा पानी देकर और बालकनी में केज या पिंजरे के अंदर रख कर जाते हैं और वहां शिकारी जानवर जैसे कुत्ता, बिल्ली या फिर अन्य जानवर आते जाते हैं तब भी आपके खरगोश की जान जाने का खतरा निन्यानवे परसेंट तक बना रहेगा। आप भले ही उसे केज या पिंजरे में मजबूती से रखकर जाएं, आपका केज या पिंजरा कितना भी मजबूत क्यों ना हो, पर अगर वहाँ कुत्ते या बिल्ली आकर उस पर झपट्टा मारेंगे या फिर उसके केज के आसपास होकर बैठे रहेंगे या चक्कर लगाएंगे, तब भी आपके प्यारे बेबी बनी को डर की वजह से केज के अंदर ही हार्ट अटैक वगैरह हो सकता है, जिससे भी उसकी मौत हो सकती है, जो कि आपकी सबसे बड़ी लापरवाही होगी। क्योंकि गाइज खरगोश प्यारा और क्यूट होने के साथ साथ बहुत ही डरपोक जानवर भी होता है, जो कि आपको बहुत ही अच्छे से पता भी है। बाकी गाइज खरगोश आपका है, आप उसे कैसे मैनेज करते हैं, उसे अकेला छोड़कर जाना वो भी कई दिनों तक सेफ है या अनसेफ, आप खुद ही अपने अकॉर्डिंग देख लीजिए। बाकी गाइज मेरा सजेशन हमेशा सभी रैबिट लवर भाई बहन को यही रहेगा कि आप कभी भी अपने प्यारे बेबी बनी को पाँच या छः घंटे से ज़्यादा अकेला कभी भी ना छोड़ें, जो कि काफ़ी सारे रैबिट लवर भाई बहन इस बात को बहुत ही अच्छी तरह से जानते भी हैं और वो ऐसा करते भी हैं। और गाइज आप अपने खरगोश को कितना देर तक अकेला छोड़कर आते जाते हैं, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे भी बताना। और गाइज अगर आप एक रैबिट लवर हैं तो मेरा आप सभी से यही रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग को अपने रैबिट को छोड़कर कहीं बाहर अचानक से जाना पड़ जाए तब आप अपने आसपास के पड़ोसियों या रिश्तेदारों के यहाँ रखकर ही जाएं, जिससे आपके रैबिट की जान भी बच जाएगी और आपके पड़ोसी भी रैबिट के साथ कुछ टाइम बिता लेंगे। बाकी गाइज आप अपने अकॉर्डिंग देख लीजिए कि आपको कैसे मैनेज करना है। और गाइज वीडियो पसंद आने पर लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और गाइज आपकी रैबिट से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप हमें कमेंट जरूर करें, हो सकता है अगला वीडियो आपके कमेंट पर ही हो। तो चलिए गाइज मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।